तो नवस्कार आप अभी कब बहुत स्वागत है आज के मीन राशी फल में आए जान लेते हैं मीन राशी वालों का दिन कैसा होगा क्या अनूनी होगी क्या खुषकबरी पूरा विश्थार से जानेंगे चैनल में पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब बटर जरूर दबा लिए और कमेंट में हैपी रक्षबंधन और जैफरी राम चरूर लिए आए जानते हैं दिन कैसा रहेगा वीडियो को विश्थार से फुनते रहे ग्रह नचातर की इफ्थित से जानकारी मिल रही है कि में राशी वालों के बैपार में आज तेजी आएगी आर्थिक मामलों में भी फमय अनुकूल रहेगा और किसी निवेफ द्वारा अचानक से फुक फईयोग बनेंगे काम धंदे फे फमय दिन भार प्यश्थता रहेगी और क्राह की चहल पहल फे बिक्री में बरहोत्री होगी लोहे एवं इफ कैंप द्वारा आधि फे जुड़े कारियों में तेजी बनी रहेगी स्टेशनरी एवं जेल फे जूड़े कारियों में अच्छा कारोवार होगा नवकरी पेशवर्ग के जा तक आज आफिस में अधिकारियों के साथ वेतन बृत्ति के प्रयास करेंगे पारिवालिक जीवन की बात करें तो आज ग्रह उपयोगी वश्तियों पर धन का खर्चा होगा माता पिता की फलाय और आशिरबाद उपयोगी फिद्ध होगी जीवम फाति का फ़योग वा फनित परयाप्त मात्रा में मिलेगा आर्थिती के आगमन का हज़ हो फक्ता है फ़यम काल के समय मित्रों के साथ घूमने फिरने के दवरान कोई महत्तपूर जानकारी मिल फक्ती है आज आपकी सेहत की बात करें तो मीन राशिवालों का आज का दिन पुरानी चोट का दर्द उभर फक्ता है ठंडे वातावरान एवं ठंडी ताफीर वाले भोज पदार्थों का फेवन फेव बची और अपनी सेहत का बिफेव ध्यान रखी क्योंकि जीवन है तो कल है आए मीन राफी का उपाय भी हम चान लेते हैं नौकरी वाब फायवें उन्नत के लिए पांच बेल पत्र पर फफेज चंदन के बिंदी लगाकर फिबलिंग पर अरपित कर दें और फ्यूग चली सा का पाठ करें इससे आपके जीवन में खुफ हाली बनी रहेगी